हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम kaksha 5 गणित की वर्कशीट हल करेंगे, उपविषय घन। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, उन वस्तुओं पर सही का निशान लगाएं जो घनाकार हैं और जो घनाकार नहीं हैं उन पर गलत का निशान लगाएं। बच्चों, सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि जो घन आकृति होगी उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई बराबर होगी। तो आप देख सकते हैं क आकृति, इस आकृति की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई बराबर है, तो यह घनाकार आकृति है। यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे, ख गलत का निशान लगाएंगे, ग सही का निशान लगाएंगे, घ गलत का निशान लगाएंगे, ड़ सही का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर क, ग और ड़ आकृति घनाकार आकृति हैं, ख और घ आकृति जो हैं घनाभ आकृति हैं, इसलिए इन पर गलत का निशान लगाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, खाली स्थान भरें। पहला, एक घन में डैश फलक होते हैं, तो यहाँ लिखेंगे छः। एक घन में छः फलक होते हैं। दूसरा, एक घन में डैश कोने होते हैं, तो यहाँ लिखेंगे आठ। तीसरा, एक घन में डैश किनारे होते हैं, तो यहाँ लिखेंगे बारह। चौथा, एक घन के सभी पक्ष डैश होते हैं, तो यहाँ लिखेंगे समान। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न तीन, निम्न आकृतियों को उनके नेट के साथ मिलाएं। बच्चों, नेट का अर्थ है जाल। आकृति दी हुई है और उनके सामने नेट दिया हुआ है। नेट का अर्थ है कि जहाँ पर ये डॉटेड लाइन दी हुई है, यदि हम उन्हें वहाँ से मोड़ेंगे तो जो आकृति बनेगी वो आकृतियों में से कोई एक हो सकती है। तो चलिए हम आकृति का उसके सही नेट से मिलान करते हैं। पहली आकृति का मिलान करेंगे ख से, दूसरी आकृति का मिलान करेंगे घ से, तीसरी आकृति का मिलान करेंगे क से, चौथी आकृति का मिलान करेंगे ग से। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, नीचे दिए गए फर्श के नक्शे को देखें और फिर बताएं कि इस मंजिल के नक्शे के अनुसार कौन सा घर बनाया गया है। तो बच्चों, यहाँ पर आप नक्शे को ध्यान से देखेंगे, फिर सही घर को चुनेंगे जो कि इस नक्शे के अनुसार बनाया गया है। तो यहाँ पर उत्तर होगा ये वाला घर इस नक्शे के अनुसार है, क्योंकि अब आप यहाँ पर कंफ्यूज हो रहे होंगे कि डी ये वाला घर क्यों नहीं है। तो आप देखेंगे इसके इस तरफ वाली जो खिड़की है वो बिल्कुल बीचों बीच है, और जबकि नक्शे में जो खिड़की दी हुई है वो पीछे की तरफ साइड में दी हुई है। तो इसलिए केवल यही वाला घर सही इस नक्शे के अनुसार बनाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न पाँच, नीचे दिए गए घर के फर्श के नक्शे क को देखें। इस घर के गहरे चित्र ख पर दरवाजे और खिड़कियां बनाएं। आप देख सकते हैं क फर्श का नक्शा है, उस पर जो दरवाज़ा खिड़की दी गई हैं वही आपको ख चित्र पर बनानी है। तो यहाँ पर आप दरवाज़ा बनाएंगे जैसा कि क नक्शे में दिया गया है, और यहाँ पर पहली खिड़की बनाएंगे और इधर दूसरी खिड़की बनाएंगे। तो इस प्रकार आप ख आकृति में क आकृति नक्शे में जो दरवाज़ा और खिड़की दी गई हैं बनाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जीवन कौशल आयु की गणना। जन्म के दिन से लेकर वर्तमान दिन तक के समय की गणना करके हम किसी की भी आयु ज्ञात कर सकते हैं। बच्चों, यहाँ पर कहा गया है कि जिस दिन जन्म होता है उस दिन से लेकर वर्तमान दिन तक के समय की गणना करके हम किसी की भी आयु ज्ञात कर सकते हैं। अर्थात यदि कोई व्यक्ति जनवरी 2000 में पैदा हुआ है तो इस जनवरी 2021 में वह 21 वर्ष का हो चुका होगा। अब यहाँ पर प्रश्न भी दिए गए हैं। प्रश्न एक, अपने परिवार के सदस्यों या मित्रों के नाम की सूची बनाएं तथा उनकी जन्म तिथि व वर, उनकी वर्तमान तिथि तक की आयु लिखिए। तो यहाँ हम क्रम संख्या एक, दो, तीन, चार लिखेंगे। परिवार के सदस्यों या मित्रों के नाम की सूची में अपने परिवार के सदस्यों के या मित्रों के नाम लिख सकते हैं। जन्म तिथि लिखेंगे उनकी और वर्तमान में जो आयु है, अर्थात आज की डेट के हिसाब से जो उनकी आयु है वो लिखेंगे। यहाँ क्रम संख्या में एक में मैं अपने पिताजी का नाम लिखूँगा, यहाँ गंगा प्रसाद, जिनकी जन्मतिथि 26 अक्टूबर 1980 और वर्तमान समय में आयु 41 वर्ष है। दूसरा, राधा माता का नाम, जन्मतिथि 15 सितंबर 1982।
वर्तमान आयु उनतालीस वर्ष। तीसरा मेरा भाई संजय, जन्मतिथि तीन अप्रैल दो हज़ार नौ, वर्तमान आयु बारह वर्ष। चौथा अरुण, स्वयं में पाँच जून दो हज़ार ग्यारह जन्मतिथि और वर्तमान में आयु दस वर्ष। बच्चों, यहाँ हमें याद रखना है कि जन्म वर्ष को वर्तमान वर्ष में से घटाने पर वर्तमान आयु ज्ञात हो जाती है। जैसे गंगा प्रसाद वर्तमान आयु के लिए हम वर्तमान वर्ष 2021 उसमें से 1980 जो कि जन्मतिथि है को घटाएंगे तो वर्तमान आयु 41 वर्ष आ जाएगी। इसी प्रकार आप किसी भी व्यक्ति की वर्तमान आयु उसकी जन्मतिथि से ज्ञात कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, किसी भी व्यक्ति की जन्मतिथि में कौन सी तीन चीज़ें मुख्य रूप से इसे अर्थपूर्ण बनाती हैं? तो यहाँ पर आपको लिखना है कि किसी भी व्यक्ति की जन्मतिथि में कौन सी तीन चीज़ें मुख्य रूप से इसे अर्थपूर्ण बनाती हैं। तो पहला होता है तिथि अर्थात तारीख, दूसरा होता है माह अर्थात महीना, और तीसरा होता है वर्ष अर्थात सन। जैसे यदि किसी की आयु 26 अक्टूबर 1980 है तो 26 तारीख हो गई, अक्टूबर अर्थात दसवां महीना हो गया और 1980 सन अर्थात वर्ष हो जाता है।
तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.